तो स्नेल के नियम से हम लिखेंगे क्या, स्नेल का नियम लगेगा तो आप जानते हैं कि जाना माध्यम में आपतन कोण है, आपतन कोण इसमें आई है ना, तो इसके साथ साइन होना चाहिए और इसका अपवर्तनांक संग होना चाहिए। आप sine mu one sine i मत देखिए, अब यहाँ भाव यह लगेगा कि देखिए इसका कोण कितना है, आई है, तो इसमें साइन लगाइए, इसका अपवर्तनांक बगल में लिख दीजिए। फिर इन्हें देखिए आर है, क्या लगाएंगे, साइन are, आ इसका अपवर्तनांक बगल में लिख देंगे, लिख देंगे ना, तो म्यू टू बटा म्यू वन हो जाएगा, आ इधर साइन आर बटा साइन आई हो जाएगा, हो जाएगा। अब क्या होगा, ये समीकरण एक हो जाएगा, क्लियर। लेकिन आप जानते हो साहेब, एगो सघन माध्यम एगो विरल माध्यम है, तो सघन माध्यम का अपवर्तनांक कितना है, म्यू टू है, अब विरल का कितना है, म्यू वन है। अपवर्तनांक किसका ज्यादा होता है, सघन का कि विरल का? सघन का। साबित हुआ कि सघन का अपवर्तनांक ज्यादा होता है, तो सघन का अपवर्तनांक म्यू टू है ना, ये म्यू वन से क्या होगा, ज्यादा होगा। मतलब अगर हम कहें तो म्यू टू बटा क्या हो जाएगा, म्यू वन, और ग्रेटर क्या हो जाएगा, वन। इक्वेशन क्या हो गया, दो हो गया। इक्वेशन एक और दो की बात करें, इक्वेशन एक एंड दो से, अब हमें करना यह होगा कि इस म्यू वन बटा म्यू, म्यू टू बटा म्यू वन के जगह पर क्या रखना होगा, साइन आर बटा साइन आई, और ग्रेटर क्या है, वन। दोनों तरफ कैंचिया गुना हो जाएगा। अब दोनों तरफ से अगर साइन हटा दोगे तो आर ग्रेटर क्या हो जाएगा, आई। क्या हो जाएगा, आर ग्रेटर आई हो जाएगा। आर बड़ा है आई से, क्या हो गया, आर बड़ा है आई से, तो आर यह अगर बड़ा हो गया आई से, मतलब ये अभिलंब से क्या भागा, ये दूर भागेगा तब नहीं बड़ा कोण बनाएगा, और नजदीक आएगा तो, तो कोण छोटा होगा। तो आर बड़ा है इसका मतलब क्या है, अभिलंब से क्या भागा है, दूर भागा है। तो हम लोगों ने यह साबित करने में सफलता प्राप्त कर लिया कि अगर प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाए तो अभिलंब से क्या भागती है, दूर भागती है। और प्रकाश जब विरल माध्यम से सघन माध्यम में आती है तो अभिलंब की ओर मुड़ जाती है। इसको जानने के लिए अगला वीडियो हमारा देखिए, फिलहाल में लिखिए।